चुका है। वहीं तालिबान ने काबुल को चारों तरफ से घेर लिया है। खबर यह भी है कि शहर के कई इलाकों में गोलीबारी भी शुरू हो चुकी है। इस बीच खबर यह भी मिल रही है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ लगी अपनी सीमा को बंद कर दिया है। तो ये बड़ी जानकारी इस वक्त मिल रही है। बताया जा रहा है कि राष्ट्रपति ashraf ghani सत्ता छोड़ेंगे, ashraf ghani अपना पद छोड़ेंगे, क्योंकि तालिबान और राष्ट्रपति गनी के बीच काबुल में हस्त, सत्ता हस्तांतरण पर लगातार चल रही है बातचीत। नीतीश, क्या अपडेट इस पर?
वहाँ बातचीत तो चल रही है और पाकिस्तान पिछले कई दिनों से ये काम कर रहा है। पहले तो जो अफगान बॉर्डर क्रॉस करके तालिबान के अत्याचार की वजह से अब पाकिस्तान जाना चाहते थे अपने परिवार की रक्षा के लिए, अपनी रक्षा के लिए, उनको ये कहा जा रहा था कि आप प्रो इंडियन अफगानी हैं, इसलिए आपको जाने नहीं दिया जाएगा। अब एक फॉर्मेलिटी के तौर पर जो लोग हैं, अगर तालिबान के लोग हैं या जो जिहादी लोग हैं, अगर आना जाए चाहे उनके लिए तो बॉर्डर हमेशा खुला रहता है, अभी भी खुला रहेगा, लेकिन लोग बाहर ना जाएं, वहां पर अफगानिस्तान से लोग भागकर शरण ना लें पाकिस्तान में, इस वजह से बॉर्डर को बंद किया गया है। तो ये तो महज एक दिखावा है। और वहां पर जिस तरह से वायलेंट टेक ओवर इसको एक, एक शक्ल दी जा रही है कि हम पीसफुल पीस ट्रांसफर कर रहे हैं पावर का, ऐसा नहीं है। पूरे प्रांत में पूरे जगह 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 तालिबान ने आतंक मचाया, महिलाओं के साथ बदसलूकी की, सोल्जर्स को एग्जीक्यूट किया। अब ये दिखावा क्यों? ये महज एक दिखावा है कि पीसफुल जो है हम ट्रांजिशन चाहते हैं, इसलिए हम काबुल के अंदर घुस नहीं रहे हैं। तो जाहिर तौर, और अभी मैं गायत्री आपको ये बता रहा था कि एयर इंडिया का एक प्लेन जो एजेंसीज के हवाले से खबर आ रही है, जो सोर्सेज बता रहे हैं, उसको इसलिए उतरने नहीं दिया गया क्योंकि तालिबान के पास बाकायदा एक लिस्ट है, उसके पास ये जिसमें उन लोगों की लिस्ट है जो कि गवर्नमेंट के साथ कोऑपरेट कर रहे थे, जिन्होंने पैसा कमाया है।
हम्म हाँ जी।